Welcome to my YouTube channel में Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको आलू की कढ़ी बनाना बताऊंगी। पकौड़े की कढ़ी तो आपने बहुत खाई होगी, आज आप आलू की कढ़ी बना के देखिए मेरे स्टाइल में। यहाँ मैंने 500 ग्राम आलू लिए हैं और ये उबाल लिए हैं जिसको मैंने और टुकड़ों में कट कर लिया। ये पाँच से छः चम्मच मैंने बेसन लिया है, दही लिया है मैंने। आप मट्ठे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खट्टा होना चाहिए दही या मट्ठा कुछ भी लें आप। हरी मिर्च ली है मैंने चार पाँच, हींग ली है, आप किसी भी ब्रांड की ले लें। दस से पंद्रह लहसुन की कली है। ये पाँच छः मैंने लाल मिर्च को कूट लिया है। वन फोर्थ चम्मच मेथी दाना और आधा चम्मच जीरा है। तेल गरम करेंगे कढ़ाई में और उसमें हम सबसे पहले मेथी दाना ऐड करेंगे। इसको चटकने के बाद हम हींग ऐड करेंगे। हींग के बाद अब हम आलू ऐड कर देते हैं। आलूओं को अच्छे से भून लेते हैं हम। इसमें अब हम हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से भून लेते हैं, हल्दी पाउडर को भी। अब ये जो हमने जायफल लिया है ये बहुत ही मतलब अच्छा होता है सेहत के लिए, इसकी तासीर गर्म होती है। कढ़ी हमारी किसी भी तरह से नुकसान नहीं करेगी। ये मैंने बेसन जो लिया था उसको ऐड कर दिया है, इसको भी भून लेते हैं। जायफल का पाउडर बना के मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब आलूओं को हम भूनते हुए बेसन को अच्छे से आलू के साथ भून लेते हैं। अब हमने दो कप दही का इस्तेमाल किया था, वो भी ऐड कर देते हैं। मैंने बेसन भूनने के बाद दही ऐड कर दिया है ताकि दही फटे नहीं। अब इसको हम चलाते हुए इसमें हम दो गिलास पानी का इस्तेमाल करेंगे। आपकी मर्जी है, आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, पर मैंने दो गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। नमक स्वादानुसार लें। अब ये हमारी कढ़ी पकने लगी है। अब हम इसमें हमने जो चिली फ्लेक्स बना के रखे थे, अपनी मिर्च को मोटा मोटा कूट लिया था, उसको भी ऐड कर देते हैं। इससे कुटी हुई मिर्च का कढ़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। पिसे हुई मिर्च का हमने पाउडर ऐड नहीं किया है। अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे, इससे कढ़ी में बहुत अच्छी खुशबू और टेस्ट भी आता है। इसको भी मिक्स कर लेते हैं। अब ये देखिए कढ़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। बगल बगल से जो दिखाई दे रहा है आपको मलाई टाइप की बन गई है। हमारी कढ़ी पक चुकी है। अब हम इसमें धनिया ऐड कर देते हैं और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हम कढ़ी के लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। एक तड़का पैन लेंगे, उसमें ऑयल ऐड करेंगे, आधा चम्मच इसमें जीरा ऐड करेंगे, दस से पंद्रह जो लहसुन की कलियां हमने चॉप की थी उसको ऐड करेंगे, पाँच छः हरी मिर्च कट करके रखी थी उसको ऐड करेंगे और हींग को सबसे लास्ट में ऐड करेंगे, करी पत्ता ऐड करेंगे और ये थोड़ी सी हमने चिली को जो कूट के रखी थी मिर्च पाउडर उसको हम ऐड कर देते हैं। इससे कढ़ी में बहुत अच्छा कलर आएगा। हमारी कढ़ी बनके तैयार हो गई है। बाउल में कर लेते हैं ट्रांसफ़र। बहुत ही इजी तरीके से और यम्मी कढ़ी मुझे बहुत पसंद है आलू की कढ़ी। आप मेरे तरीके से बना के देखिए, सभी लोगों को बहुत पसंद आएगी।